यूपी की जेले अपराधियों के लिए आरामगा बनती जा रही है बात उन्नाव की हो या फिर मौउजिले की जेल दोनर ही जगाओं पर ऐसी ख़बर आई है ऐसा वीडियो सामने आया है जहाँ पर अपराधी केदी मौज मस्ती के साथ रहते हैं अपराधियों की आरामगा बनी मौजेल पैसे हो तो जेल में मिलेगी आयाशी की सुवधाईं मौजेल में 20 रुपए में मिलता है नाश्टा जेल में पैसे देकर खाने की चीज़े खरीते केदी मौजेल में बिक्ता है नशे का सामानी जेल में चल रहा है हिरोईन गांजे का क अगर आपके जेब में पैसे हैं तो आप मौउस दिला जेल चले जाएगे जहां आपको हर सुवधा मिलेगी जेल में 20 रुपे में भर पेट नाश्ता मिलता है तो वहीं हर महीने 10,000 रुपे देने पर नशे का कारोबार करने के इजाज़त भी मिलती है तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि कहीं हीटर पर खाना पक रहा है तो कहीं रोटियां से किज़ा रही है तो कहीं प्रतिबंदत चीजों का खुले आम सेवन हो रहा है अगर आपके पास पैसे हो तो आप महुस दिला जेल आ जाएगे जहां आपको हर सुवधा मिलेगी तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि रुपे लेकर बैरक में पूरी सबजी के बिक्री, खुले आम हेरोईन गांज्वा का इस्तमाद, मोबाइल पोन पर आराम से बतियाते कैदी, हीटर जुलाकर स्पेशल खाना बनाना, हर वो चीज दिखाई दे रही है जो जेल के अंदर प्रतिबंदित है, बैरकों में कैदियों को 1000 रुपे में हीटर और मोबाइल चुलाने की सुविधा मुईहा कराई जाती है, यूपे की जेले अपराधियों का अराम गहा बन गई है, जेल के भीतर से वारल हो रहे वीडियो, अधिकारियों के दावे की पोल खोल रह है, ऐसे में सवाल उठना लाजमी है, कि जब अपराधियों को जेल का भी डड़ नहीं रहेगा, तो कानून व्यवस्था कैसे दुरस्त होगी, आए दिन जेलों से जो तस्वीरे सामने आ रही है, उसे जेल प्रशासन के दावों पर गंभीर सवाल खड़े हो रही है, आपक गंटी का बटन दबाएए और हिंदी खबर से जुड़ जाएए